Namaskar Doston, आज हम बात करने वाले हैं Irphan Pathan के बारे में, जिसे कभी स्विंग का सुल्तान कहा जाता था। इरफान का पूरा नाम है IrfanKhanPathan। इनका जन्म 27 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को गुजरात बड़ोदरा में हुआ था। इरफान को बचपन से ही क्रिकेट खेलने का शौक था और ये खुद ही क्रिकेट का अभ्यास करते थे। साल 2001 में इन्हें बड़ौदा रणजी टीम में जगह मिली। इस टूर्नामेंट में इरफान का प्रदर्शन शानदार रहा और बड़ौदा ने रणजी ट्रॉफी जीत लिया। Irphan Pathan लोगों की नज़र में तो तब आए जब ये एशिया अंडर 19 कप में बांग्लादेश के खिलाफ 9 विकेट लिए और उसी साल इन्हें भारतीय टीम में जगह भी मिल गई। 12 दिसंबर सन 2003 में इरफान ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अपना पहला टेस्ट मैच खेला और 9 जनवरी 2004 को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ही इन्होंने अपना वनडे डेब्यू भी किया। 2004 में भारतीय टीम पाकिस्तान दौरे पर गई, जहां इरफान का प्रदर्शन आसमान छू रहा था और इस दौरे पर इन्होंने कुल 12 विकेट लिए और सबसे ज़्यादा मेडन ओवर भी फेंके। नतीजा ये निकला कि इन्हें ICC emerging player of the year के अवार्ड से भी सम्मानित किया गया। साल 2006 में इरफान खान टेस्ट के पहले ओवर में हैट्रिक लेने वाले पहले बल्लेबाज बने। इन्होंने ये हैट्रिक पाकिस्तान के खिलाफ एक सीरीज के दौरान ली थी और इसी सीरीज के दौरान ग्रेग चैपल, जो भारतीय टीम के कोच थे, इरफान खान में ऑलराउंडर की तलाश करने लगे। इरफान खान भी अपनी बल्लेबाजी पर ज़्यादा ध्यान देने लगे। नतीजा ये हुआ कि इस एक्सपेरिमेंट ने इरफान के क्रिकेट करियर को ही ख़त्म कर दिया। इरफान ने 29 टेस्ट मैचों में 1105 रन बनाए और 100 विकेट लिए। टेस्ट में इनके नाम एक शतक भी है। 120 वनडे मैचों में इन्होंने 1544 रन बनाए और 173 विकेट लिए, जिसमें दो बार 5 विकेट भी शामिल है। 24 टी ट्वेंटी मैचों में इन्होंने 28 विकेट लिए और एक सौ बहत्तर रन भी बनाए। इरफान का कहना है कि वह भारत के लिए और मैच खेलना चाहते थे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। इरफान खान एक फिल्म कोबरा में भी नजर आए, जिसमें इनके साथ विक्रम ने लीड रोल में काम किया है।